जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, स्वागत है Daily Study में। आज की इस वीडियो में बिहार पुलिस कांस्टेबल का जो नई वैकेंसी आई है उसके लिए सेट नंबर 12 कराने वाला हूं। इससे पहले हमने 11 सेट करवा रखा है, उसको आपने नहीं देखा है तो इस सेट को लगाने के बाद आप वो पुराने वाले सभी सेट देख लीजिए, 11 के 11 लिंक सभी का नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको बता दें, जो भी प्रश्न का आंसर आप लोग पहले से जानते होंगे उस प्रश्न का आंसर जो है आपको लाइव चैट बॉक्स में फटाफट करना है। तो अगर आप जानते हैं इस प्रश्न का आंसर तो नीचे कमेंट बॉक्स में फटाफट आंसर कीजिए लाइव चैट बॉक्स में। तो पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? चलिए बताइए, सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? आंसर होगा बुध। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर जितने लोग बता रहे हैं सही जवाब है। तो आंसर सी ध्यान रखें, बुध यहाँ पर जो है सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है। आगे चले प्रश्न नंबर दो, विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? यानी कि इलेक्ट्रिक का जो है एसआई यूनिट पूछा गया है। विद्युत आवेश का एसआई यूनिट कूलम्ब होता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही जवाब है, कूलम्ब। आगे चलें, डेनमार्क की राजधानी का नाम क्या है? What is the name of the capital of Denmark? यानी कि डेनमार्क की राजधानी क्या है? तो ये होगा आपका कोपेनहेगन। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है, कोपेनहेगन। आगे चले, भारत में सबसे पुराना बांध कौन सा है? भारत में सबसे पुराना बांध की बात किया जाए तो ये होगा आपका ग्रैंड अनिकूट बांध। और ग्रैंड अनिकूट बांध का दूसरा नाम क्या है? कल्लानाई। ठीक है, ऐसे भी ऑप्शन में कभी दे देगा भारत में सबसे पुराना बांध कौन सा है, तो ऑप्शन में कल्लानाई दे देगा या फिर ग्रैंड अनिकूट, दोनों में से कोई रहे, दोनों जो है एक ही बांध का नाम है। तो भारत में सबसे पुराना बांध हो गया आपका ग्रैंड अनिकूट, जिसे कि कल्लानाई बांध के नाम से जाना जाता है। और एक प्रश्न ऐसे पूछ लेगा कि कल्लानाई बांध जो कि भारत का सबसे पुराना बांध है, ये किस नदी पर है? कावेरी नदी पर है। किस राज्य में कल्लानाई बांध है? तमिलनाडु राज्य में है। आगे चले, पानी के अंदर की वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? पानी के अंदर की वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? आंसर होगा यहाँ पर sonar. Option number C, sonar जो है एक ऐसा डिवाइस है जो पानी के अंदर छिपी हुई वस्तुओं को आप जो है इस डिवाइस के माध्यम से देख सकते हैं। क्या नाम है? सोनार।
आगे चले, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? सही जवाब होगा option number A, Lord Canning जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय भारत का गवर्नर जनरल था। तो आंसर है Lord Canning, option number A सही जवाब है। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष में जाने वाले पहला कुत्ता का नाम क्या है? मतलब जो आ, स्पेस, मतलब जो है स्पेस में कौन सा कुत्ता, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले कुत्ता का नाम की बात किया जाए, यानी कि स्पेस में जाने वाले पहले डॉग, तो इनका नाम है लाइका। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही जवाब है लाइका। आगे चले, पक्षियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? पक्षियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? पक्षियों के अध्ययन को कहते हैं ऑर्निथोलॉजी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही जवाब है ऑर्निथोलॉजी। आगे चलें, एथेनॉल किससे प्राप्त किया जाता है? एथेनॉल जो है किससे प्राप्त किया जाता है? एथेनॉल जो है गन्ना से प्राप्त होता है, तो ऑप्शन सी नंबर सही जवाब है गन्ना। अगला प्रश्न देखिए, मोटापे को नापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? मोटापे को नापने के लिए बीएमआई का इस्तेमाल होता है, तो ऑप्शन बी सही जवाब है बीएमआई। बीएमआई का पूरा नाम क्या होता है? Body mass index. क्या है? Body mass index. अगला प्रश्न देखिए, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? सही जवाब होगा यहाँ पर रतौंधी। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब है। भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार हैं? भारत के संविधान में कुल मिलाकर कितने मौलिक अधिकार हैं? वर्तमान में छह। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही जवाब है, छह मौलिक अधिकार इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है। आगे चले, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा दूसरा देश कौन सा है? देखिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश अगर पूछा जाता तो रूस होता, लेकिन यहाँ पे पूछा गया है दूसरा सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल में, तो आंसर होगा कनाडा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही जवाब है कनाडा। तो देखिए, अगर आपसे पूछता क्षेत्रफल में सबसे बड़ा देश कौन है तो आंसर होगा रूस। उसके बाद दूसरे नंबर पर कनाडा, तीसरे पर चीन, चौथे पर आपका यूनाइटेड स्टेट अमेरिका, पांचवें पे ब्राज़ील और छठे पे ऑस्ट्रेलिया और सातवें स्थान पर अपना प्यारा देश हिंदुस्तान है, यानी कि इंडिया। तो डायरेक्ट प्रश्न बन जाएगा कि भारत जो है क्षेत्रफल की दृष्टि में दुनिया में कौन से नंबर पर आता है, तो सातवें।
और यहाँ पे आगे बढ़ने से पहले बता दें कि आप लोग फटाफट इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और जो लोग पहली बार इस चैनल पर आए हैं तुरंत चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को क्लिक करने के बाद ये ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करके रख लीजिए, ताकि बिहार पुलिस कांस्टेबल का जितना भी नया अपडेट आवे सबसे पहले आप तक पहुँचे। आगे चले, अगला प्रश्न है डीएमके। डीएमके जो है ये पार्टी का नाम है। डीएमके पार्टी इसका जो है स्थापना किसने किया है? जैसे कि बिहार में क्या है, राजद है, जदयू है, उसी प्रकार से ये डीएमके पार्टी जो है ये तमिलनाडु का है, ठीक ना। तो ये डीएमके पार्टी की स्थापना जो है सीएन अन्नादुरई ने की है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही जवाब है, सीएन अन्नादुरई। तो देखिए डीएमके इस पार्टी का पूरा नाम क्या होता है? द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, ठीक है। और ये किस राज्य की पार्टी, पार्टी है? तमिलनाडु की। आगे चले, भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक किसे कहा जाता है? इंडियन स्पेस प्रोग्राम के फादर किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे आंसर होगा option number B, Vikram Sarabhai को भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक कहा जाता है। तो ऑप्शन बी सही जवाब है, विक्रम साराभाई। आगे चले, कंप्यूटर चिप का दूसरा नाम क्या है? कंप्यूटर चिप का दूसरा नाम क्या है? कंप्यूटर चिप का दूसरा नाम की बात करें तो ये होगा आपका माइक्रोचिप। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही जवाब है, माइक्रोचिप। चार जनवरी को कौन सा देश स्वतंत्रता दिवस, स्वतंत्रता दिवस मनाता है? जैसे कि अपना लोग इंडिया जो है अपना पंद्रह अगस्त को स्वतंत्र दिवस मनाता है, उसी प्रकार जो है चार जनवरी को पड़ोसी देश म्यांमार जो है स्वतंत्रता दिवस मनाता है। तो ऑप्शन बी सही जवाब है, चार जनवरी को म्यांमार जो है स्वतंत्रता दिवस मनाता है। बाकी के कुछ प्रमुख देश के बारे में आपसे पूछ लेगा, जो कि अपना जिसमें कि भारत अपना तो जानवे करते हैं, और पा, पाकिस्तान पर ये जो है आपका पड़ोसी, ये चौदह अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मनाता है, और अमेरिका चार जुलाई को, और फ्रांस जो है चौदह जुलाई को मनाता है। गेनीमेड ये किस ग्रह का उपग्रह का नाम है? गेनीमेड जो है ये किस प्लानेट का सैटेलाइट का नाम है? तो ये होगा आपका गेनीमेड जो है बृहस्पति का उपग्रह का नाम है। तो ऑप्शन ए सही जवाब है, बृहस्पति। ए क्यू आई का पूरा नाम क्या होता है? ए क्यू आई का पूरा नाम क्या होता है? ए क्यू आई का पूरा नाम की बात किया जाए एयर क्वालिटी इंडेक्स है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही जवाब है, एयर क्वालिटी इंडेक्स।
खो खो खेल में खेलते समय मैदान में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? प्रश्न में, प्रश्न में यहाँ पर आप लोग गौर कीजिएगा, मतलब ध्यान दीजिएगा, खो खो खेल में खिलाड़ी की संख्या नहीं पूछा गया है, खेलते समय मतलब उसमें कितना, जैसे कि क्रिकेट में बात किया जाए तो पंद्रह खिलाड़ी का सिलेक्शन होता है, लेकिन कितना खेलता है उनमें से ग्यारह। उसी प्रकार खो खो खेल में खेलते समय मैदान में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं, ये पूछा गया है। तो देखिए जिस प्रकार क्रिकेट में पंद्रह खिलाड़ी का सिलेक्शन होता है और ग्यारह खिलाड़ी खेलते हैं, उसी प्रकार खो खो खेल में कुल मिलाकर ग्यारह खिलाड़ी होते हैं प्रत्येक टीम में, ठीक है। लेकिन खेलते समय जो है नौ खिलाड़ी ही खेलते हैं, दो जो है बैठे रहते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही जवाब होगा, खो खो खेल में खेलते समय नौ खिलाड़ी खेलते हैं, लेकिन अगर पूछा जाए कि कितने खिलाड़ी का चयन होता है खो खो खेल में तो ग्यारह। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब है नौ खिलाड़ी, नाइन। इंटरनेशनल योगा डे कब मनाया जाता है? हाल ही में मनाया गया है इंटरनेशनल योगा डे। बताइए प्रधानमंत्री सिफारिश पर जो है इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाता है और ये प्रत्येक साल 21 जून को मनाया जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही जवाब है 21 जून। आगे चलिए, लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? लोकसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो आंसर होगा G B Mavalankar. Option number A यहाँ पर सही जवाब है जीबी मावलंकर। और जीबी मावलंकर में जो है ये जीबी आपको दिख रहा है, जी मतलब होता है गणेश, वी मतलब वासुदेव, मतलब गणेश वासुदेव मावलंकर जो है ये आपका लोकसभा के पहले अध्यक्ष थे। पोलियो के टीके की खोज किसने की? पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? सही जवाब यहाँ पर है option number B Jonas Salk. Option B यहाँ पर सही जवाब है, जोनास सोल्क जो है पोलियो के टीके की खोज की है। अगला प्रश्न देखिए, गौतम बुद्ध को ज्ञान कहाँ पर प्राप्त हुआ था? उस जगह का नाम बताइए जहां पर गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। तो यह है आपका बोध गया। गया में जो है ये बोध जो लगा है, गया में ही ये शहर है और यही गौतम बुद्ध के नाम पर जो है बोध गया इनका नाम पड़ा है। तो ऑप्शन ए सही जवाब है बोध गया। ब्रह्मांड में दूसरा प्रचुर मात्रा में सर्वाधिक तत्व कौन सा है? ब्रह्मांड में जो है यानी कि पूरे दुनिया में दूसरा प्रचुर मात्रा में सर्वाधिक तत्व की बात किया जाए तो ये होगा आपका हीलियम, ऑप्शन नंबर बी। लेकिन आपसे पूछा जाए ब्रह्मांड में पहला सबसे प्रचुर मात्रा में सर्वाधिक तत्व कौन है? तो ये होगा आपका हाइड्रोजन और दूसरे नंबर पर आपका हीलियम है। प्रश्न में पूछा गया था दूसरा, तो इसलिए ऑप्शन बी सही जवाब है, हीलियम। अब एक प्रश्न आपके लिए है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? भारत का राज्य पूछा गया है, बताइए क्षेत्रफल में सबसे बड़ा कौन है। और अगर आप लोग बिहार पुलिस कांस्टेबल की अच्छे से और तरीके से तैयारी करना चाहते हैं तो इस वेबसाइट पर जरूर जाइए, W W W dot daily study dot co dot in. इस वेबसाइट पर आप लोग बिहार पुलिस कांस्टेबल से संबंधित फुल प्रैक्टिस सेट और चैप्टर वाइज क्वेश्चंस कर पाएंगे बिल्कुल फ्री में। और यहाँ पर आपको PDF का भी लिंक मिल जाएगा, या फिर आप जो है टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। सभी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। पिछला सेट आपने नहीं लगाया है तो लगा लीजिए, नीचे लिंक दिया गया है। और अंत में आपसे यही उम्मीद करूंगा कि आप लोग इस वीडियो को कम से कम एक दोस्त के साथ इस वीडियो को शेयर करें और जो है टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप में इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो इस वेबसाइट पर अभी तुरंत जाइए W W W dot daily study dot co dot in, यहाँ पर फुल प्रैक्टिस सेट लगाइए बिहार पुलिस कांस्टेबल का। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।